भारत में मीठे पानी के अपार स्रोत मौजूद हैं जैसे तालाब, सरोवर, जील और जलाश है जोकि मीठे पानी के जींगा उत्पादन के लिए आधर स्थान है मीठे पानी की मचलियों जैसे काप की दुलना में इनकी कीमत अधिक होती है इसलिए इनका उत्पादन ग्रामीर मचली पालकों की आमदनी बढ़ाने और आर्थिक स्तर सुधारने में सहायक सित होगा मीठे पानी के जींगा को मुझूदा मचली तालाबों में प्रमुख कार्प मचलियों जैसे कतला और रोहु के साथ पाला जा सकता है या धान की खेती में समेकित कर धान उत्पादन से आमदनी बढ़ाई जा सकती है मीठे पानी के जींगा की सबसे बड़ी और तेज बढ़ने वाली प्रजाती मैक्रोप्रेक्यम रोजन बर्गी के नाम से जानी जाती है और इसे देश के व्यवसाइक जलजीव बालन दशाओं में सफरता पूर्वक अपनाया गया है ये प्रजाती समानतया स्कैमपी के नाम से जानी जाती है और देश विदेश के बाजारों में इसकी अच्छी मांग है ये शीक्र ही बहुमूले विदेशी मुद्रा के अरजन का प्रमुक स्रोथ बनने वाली है इसे कारप पालन प्रणाली के एक घटक के रूप में आसानी से अपनाया जा सकता है या निर्यात के उदेश से अकेले भी पाला जा सकता है जींगा पालन के और अधिक प्रसार में एक प्रमुक समस्या तालाबों में संग्रह के लिए जींगा बीजों यानी पोस्ट लार्वा की परियाप्त आपूर्ती का भाव है आने वाले वर्षों में कम से कम दो लाख हेक्टेर जलक्षेत्र के विकास के लिए एक हजार करोड जींगा बीजों की आविशक्ता का अनुमान है इस कमी को दूर करने और बीजों की आपूर्ती बढ़ाने के लिए क्या उपाई किया जा सकता है इसका उत्तर सीफा के नाम से विख्यात केंद्रिय मीठा जल जल जीव पालन संस्थान के वईज्यानिकों ने दिया है ये प्रमुक संस्थान डेश के मीठे जल में समवर्धन द्वारा जल जीवों का उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रोध्योगी की विक्सित करने और उनके मान की करण में सनलगने है दस वर्षों के अनुसंधान के परिणाम स्वरूप संस्थान ने मैक्रोप्रेक्यम रोजनबर्गी प्रजाती के उच्च गुनवत्ता वाले बीजों के उत्पादन के लिए व्यवसाइक रूप से कामियाब अंडज उत्पत्तिशाला यानि हैचरी प्रद्योगी की विक् प्रजनक जींगा का संग्रह किया जाता है प्रजनक जींगा या केवल अंड़ाधारी मादाओं को नदियों की निचली धाराओं संवर्धन तालाबों या प्रजनक जींगा तालाबों से इकठा किया जाता है सीफा में प्रजनक जींगा को कच्चे तालाबों में पाला जाता है बीच उत्पादन के पहले चरण में प्रजनक जींगा तालाब से स्वस्त मादा जींगा को चुनकर हैच्री लाया जाता है इसके उदर के प्रिष्ट भाग में धूसर अंडे मौजूद होते हैं फिर मादा जींगा को 30 PPM यानी 30 भाग प्रति 10 लाग भाग पॉमिलिन से 30 मिनिट के लिए वातन के लिए जम रहित किया जाता है। फिर इनका 100 से 1500 ग्राम प्रति घन मीटर की दर से खारे पानी में अंडों से लारवा निकलने तक संग रह किया जाता है। पानी में 5 PPT यानी 5 भाग प्रति 1000 भाग लवणियता रखी जाती है। लारवा निकलने में 2-3 दिन लगते हैं। टंकी को प्रति दिन साइफन द्वारा और हर दूसरे दिन 50 प्रतिशत पानी बदल कर साफ किया जाता है। कांच के बीकर की मदद से प्रति दिन लारवा निकलने की चांच की जाती है। एक बार अंडों से लारवा निकलने लगें तो ये प्रक्रिया 24-48 घंटे तक जारी रहती है। इसके बाद मादा को टंकी से निकाल कर फिर से प्रजनक जींगा तालाव में छोड़ दिया जाता है। नए उत्पन लारवा सूक्ष्म होते हैं और इन्हें जीवित रहने और बढ़वार के लिए 10-12 PPT लवणियता वाले खारे पानी की आविश्रक्ता होती है। इसकी अलग-अलग आकरितियों वाली जारा सूस्पष्ट लारवा अवस्थाई होती हैं और इसे पोस्ट लारवा बनने में 30-35 दिन लगते हैं। मादा जींगा को बाहर निकालने के बाद लारवा पालन माध्यम की लवणियता 12 PPT तक बढ़ा दी जाती है। लारवा को उसी टंकी में पाला जा सकता है या पालन के पहले चरण में उच्च सघंता पर दूसरी टंकी में 10-12 दिन तक रखते हैं। प्रारंबिक लार्वा को उच्छ सघंता पर पालने से लार्वा माध्यम और जगह की पचत होती है, तथा आहार का बेहतर उप्योग होता है. नई उट्पन लार्वा को पहले दो दिन तक कोई आहार देने की आवर्शकता नहीं होती, क्योंकि ये पोशन के लिए अपने भीतर संचित पी तक पर निर्भर होते हैं. तीसरे दिन से लार्वा को आहार देने की आवर्शकता पड़ती है. प्रारंबिक अवस्था में जींगा लार्वा को प्रति दिन 4-5 बार नए उत्पन आर्टीमिय नौपलाई का सजीव आहर दिया जाता है आर्टीमिय नौपलाई का उत्पादन आर्टीमिय सिस्ट से करते हैं जो बाजार में डिब्बो में वैक्यूम पैक किये हुए उपलब्ध है एक लाग पोस्ट लार्वा के उत्पादन के लिए लगभग 2 किलोग्राम आर्टीमिय सिस्ट की आविशक्ता होती है आर्टीमिय नौपलाई के उत्पादन के लिए सिस्ट को एक घंटे तक मीठे पानी में रखा जाता है और फिर सोडियम हाइपोक्लोराईट द्वारा जर्म रहित करते हैं इसके बाद सिस्ट को बहते हुए नल के पानी में धोया जाता है और हैचिंग के लिए बढ़िया वायू प्रवाह के साथ सिलिंज्र को कोनिकल टैंक में रखते हैं 24 घंटे के बाद सिस्ट से आटीमय नौपलाई निकलते हैं जिन्हें प्लास्टिक की बाल्टी से साइफन करके सिस्ट के खाली खोल और बेकार सिस्ट से अलग कर लिया जाता है आर्टी में नौपलाई को लार्वा के माध्य में मिला देते हैं और फिर लार्वा को आहर के रूप में देते हैं लार्वा पालन की तलहटी में जमें अतिरिक्त खाद्य पदार्थों और व्यर्थ पदार्थों को प्रति दिन साइफन द्वारा निकाल कर सफाई की जाती है ये काम वायू प्रवाह बंद करके जहां तक हो सके शाम के समय पानी बदलने और आटी में नौपलाई डालने से पहले करना चाहिए लार्वा निकलने के 10 से 12 दिन बाद दूसरा चरण प्रारंब होता है जिसमें लार्वा को एकत्र करके अधिक सतही क्षेत्र वाले बड़े टैंक में रखा जाता है या 50 से 80 प्रति लीटर की दर से 2 या 3 टैंट में वितरित कर दिया जाता है तथा रूपान तरन तक पाला जाता है लार्वा पालन के द्वितिय चरण में लार्वा को आटी में नौपलाई और एक कस्टर नामक गीला लार्वा आहार के रूप में दिया जाता है एक कस्टर बनाने के लिए मुर्गी का अंडा, मखनिया दूद का पाउडर, गेहूं का आटा, मसेल का मास, विटामिन और खनिज मिश्रन तथा कॉर्ड मचली के जिगर के तेल को मिला कर मिक्सी में पीसते हैं और फिर इस गीले पदार को 15 मिनिट तक भाप में पकाया जाता है कस्टर को 3 से 4 दिन तक प्रशीतन में रखा जा सकता है कस्टर को जालीधार चन्नी से विभिन कण आकारों के अनुसार छान लिया जाता है और इसका लार्वा के माध्यम में निलमबन बना लेते हैं फिर इसे जॉपर की मदद से लार्वा को खिलाया जाता है 50 प्रतिशत से अधिक प्रोटीन वाले गीले लार्वा आहार को लारवा अवस्था की अनुसार प्रति दिन 50 से 200 माइक्रोग्राम प्रति लारवा की दर से खिलाना चाहिए गीला आहार दिन के समय दिया जाता है आहार देने का काम लगातार निगरानी रखते हुए सुबह तड़के शुरू करके दो पहर बात तक करना चाहिए और बीच में एक खंटे का अंतराल देना चाहिए हैचरी में मुख्य समस्या पानी की गुणवत्ता को उत्तम बनाए रखने की है हैचरी में पानी की गुणवत्ता चयापचयी पदार्थों के एकठा होने और व्यर्थ पड़े खाद्य पदार्थों के सरने से खराब होती है पानी की गुनवत्ता की प्रबंध का सर्वोत्तम तरीका प्रति दिन पानी बदलना है लेकिन ये केवल तटीय हैचरी में ही अपनाया जाता है सम्मुद्र तर्ट से दूर स्थित हैचरी में हर दूसरे तीसरे दिन पी-एच और अमोनिया की जाँच के बाद पानी बदलना चाहिए पानी की गुणवत्ता की सर्वोत्तम बनाए रखने के लिए तापमान, लवणियता, पी-एच मान और घुली हुई ऑक्सिजन की प्रति दिन जाँच करनी चाहिए अमोनिया की जाँच पानी बदलने से पहले करें सफल बीज उत्पादन के लिए पानी का तापमान 29 से 31 डिग्री सेल्सियस के बीच रखें लवणियता 10 से 12 पी-पी-टी के बीच हो पी-एच मान 7 से 8.5 के बीच हो और घुले हुई ऑक्सिजन 5 पी-पी-एम से अधिक होनी चाहिए नाइट्राइट और अमोनिया 0.1 पी-पी-एम से कम होनी चाहिए समानित आया लार्वा 1 से 4 दिन में एक अवस्था पार कर लेते हैं स्वस्थ लार्वा पानी की सतह पर तैरते हैं और बड़ी तेजी से आहार ग्रहन करते हैं जबकि अस्वस्थ लार्वा टैंक की तलहटी में एकठा हो जाते हैं लार्वा उत्पन होने के लगबग 20 दिन बाद आमतोर पर 22 से 26 दिन के बीच 28 से 32 डिगरी सेलसियस तापमान पर पहला पोस्ट लार्वा दिखाई देता है 90 प्रतिशत लार्वा अगली 10 दिन में रूपांतरित हो जाते हैं पोस्ट लार्वा को इसके व्यभार और रंग रूप में असाधारन बदलाव के कारण पहचाना जा सकता है पहली बार ये नन्ने वयस्क जींगा के समान दिखाई देते हैं और तेजी से तैरते हुए टैंक की सतह पर रेंगते हैं या चिपक जाते हैं पोस्ट लार्वा का उत्पादन समाने तया 35 से 40 प्रतिलीटर के बीच होता है और ये चक्र 35 से 40 दिन तक चलता है लार्वा के पालन में रूपांतरन से पहले और बात की अवस्थाएं नाजूख होती हैं विभिन्द प्रकार के आधार उपलब्ध कराकर स्वजाती भक्षन की समस्या नियूनतम की जा सकती है इसके लिए घोंगे के खोल या प्लास्टिक से एक के उपर एक कई प्लैटफॉर्म वाली खड़ी प्रणाली या घनी जाली वाले बड़े फ्रेम बना कर टैंक में रख दिये जाते हैं जिन पर पोस्ट लार्वा आराम करते हैं लार्वा टैंक से संग्रह के बाद पोस्ट लार्वा को धीरे धीरे मीठे पानी के अनुकूल बनाया जाता है प्रारंब में पोस्ट लार्वा को पांच पीपीटी के माथ्यम में 24 घंटे तक रखा जाता है और फिर इन्हें 24 घंटे के लिए दो PPT में रखते हैं इसके बाद इन्हें मीठे पानी में स्थानांतरित कर देते हैं मीठे पानी में अनुकूली करण के बाद पोस्ट लारवा यानि बीच को लारवल आहार देना बंद करके विशेश रूप से तयार आहार उनके जैवभार के 100% की दर से प्रतिदिन दिया जाता है एक सब्ताह या पकवारी के बाद पोस्ट लारवा बढ़वार के लिए तालाब में छोड़ने योगी हो जाते हैं और इन्हें जींगा पालकों को बेचा जा सकता है परिवहन के लिए बीजों को पॉलिथीन की थैलियों में ऑक्सिजन के साथ पैक किया जाता है और कनस्तर या उश्मा रोधी डिबों में रखा जाता है पॉलिथीन की थैली में लगभग एक पिहाई पानी भरा जाता है समानितया 24 से 30 घंटे परिवहन के लिए बीजों को 50 से 100 प्रति लीटर की दर से पैक किया जाता है यदि परिवहन की अवधी 30 घंटे से अधिक हो तो बीजों की सगहनता घटा कर 25 से 30 प्रति लीटर कर देनी चाहिए रोगों की रोगठाम के लिए बीज उत्पादन के प्रतिक चक्र के बाद लारवा पालन के सभी टैंकों तथा लारवा पालन में उप्योग की गई अन्य वस्तूओं को जन्म रहित करना आवशक है कैल्शियम या सोजियम हाइपोक्लोराइड हैचरी में उप्योग किया जाने वाला सबसे प्रचलित रोगाणू नाशी है मीठे पानी के जींगा के लारवा को प्रभावित करने वाले अनेक रोगों का पता लगाया गया है जीवानू, कवक और प्रोटोजोवा रोग उत्पन करने वाले प्रमुक कारक है रोग के समस्या आम तोर पर इन कारणों से उत्पन होती है टैंक में साफ सफाई में कमी, पानी का अपर्याप्त बदलाओ, आहार की गुणवत्ता या मात्रा में कमी और ऑक्सिजन की कम उपलब्धता मीठे पानी के जींगा के उत्पादन में वृध्धी से नकेवल, ड्रामीन, मचली, पालकों और उध्यमियों की आर्थिक स्थिती में सुधार होगा बलकि ये देश को अंतराश्टी बाजार में प्रभावशाली धंग से प्रवेश दिलाने में सहायत होगा